पूरा करने के लिए उसे दूसरों से मनवाने के लिए शांतिपूर्ण साधनों का उपयोग करेगा। और तीसरे सिद्धांत के अंतर्गत यह विश्वास दिलाया गया है कि प्रत्येक राष्ट्र अपने आंतरिक मामलों का प्रबंध स्वतंत्र रूप से कर सकता है तथा किसी भी देश के आंतरिक मामलों में बाह्य हस्तक्षेप का भी खंडन किया गया है। चौथा जो सिद्धांत है उसकी मान्यता है कि दूसरे राष्ट्रों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप को शांति और तनाव विरोधी तथा युद्ध विरोधी साधन के रूप में स्वीकार किया गया है और इस सिद्धांत के अनुसार सभी राष्ट्रों के बीच समानता और पारस्परिक लाभदायक संबंधों की स्थापना पर बल दिया गया है। कोई भी राष्ट्र चाहे छोटा हो या बड़ा हो, वो एक दूसरे राज्य के समान है तथा उसे समानता और पारस्परिक हित के आधार पर दूसरे देशों के साथ अपने संबंध संचालित करने का समान अधिकार है। पांचवा सिद्धांत इस बात को मानता है कि अंतर्राष्ट्रीय जो जीवन होता है वो सभी के लिए शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की आदर्श और प्राकृतिक शर्त है। यह सिद्धांत ये स्वीकार करता है कि विभिन्न देशों में चल रही राजनीतिक व्यवस्थाओं के बीच सामाजिक आर्थिक मतभेदों के बावजूद भी राज्य जो हैं वो शांतिपूर्ण ढंग से रह सकते हैं तथा मित्रता और सहयोग विकसित कर सकते हैं। तो इस प्रकार से शांतिपूर्ण सह अस्तित्व का यह सिद्धांत मानता है कि शांति तथा विकास जो है वो एक दूसरे से संबंधित हैं और जब राष्ट्रों के बीच शांति और संबंध बना रहेगा तभी उनका विकास हो सकता है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो पंचशील का जो सिद्धांत है वो शांतिपूर्ण सह अस्तित्व और अहस्तक्षेप द्वारा शांति का सिद्धांत है। यह राष्ट्रों के बीच अच्छे, मैत्रीपूर्ण, व्यवहारपूर्ण, सहयोगात्मक संबंधों के लिए एक आदर्श मार्गदर्शक की तरह कार्य करता है। और इन सिद्धांतों के अगर जो हम सकारात्मक और नकारात्मक पक्ष के ऊपर ध्यान दें तो इसमें से जो पहले, जो पहला जो सिद्धांत है, एक दूसरे के क्षेत्रीय अखंडता और प्रभुसत्ता का सम्मान, ये एक सकारात्मक सिद्धांत है। एक दूसरे पर आक्रमण न करना, ये नकारात्मक सिद्धांत है। एक दूसरे के मामलों में हस्तक्षेप न करना, ये भी नकारात्मक है। तो कुल मिलाकर दो सिद्धांत जो हैं, एक दूसरे पर आक्रमण न करना और एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करना, दो इसके नकारात्मक सिद्धांत हैं और तीन सकारात्मक सिद्धांत हैं पंचशील के अंतर्गत। दोस्तों, panchsheel sandhi ने भारत चीन के बीच तनाव को काफी हद तक दूर कर दिया था। पंचशील का जो समझौता हुआ था, panchsheel samjhauta या संधि, इसने भारत और चीन के बीच के तनाव को काफी हद तक दूर करने में मदद किया था और इसके बाद भारत और चीन के बीच जो है व्यापार और विश्वास बहाली को काफी बल भी मिला था। इसी बीच हिंदी चीनी भाई भाई के नारे भी लगाए गए थे, क्योंकि ये माना गया था कि दो सभ्यताएं आपस में एकजुट होकर पूरे विश्व और मानवता के विकास के लिए कार्य कर सकती हैं। लेकिन ये जो विश्वास था, हिंदी चीनी भाई भाई का नारा था, ये बहुत जल्द ही ये भावना वाष्प बनकर उड़ गई। उन्नीस सौ उनसठ में तिब्बती विद्रोह की शुरुआत में जो दलाई लामा थे, उनके अनुयायी तिब्बत से भागकर भारत आ गए और भारत ने उन्हें शरण दिया और यहीं से भारत चीन के संबंध खराब होते गए और इसके आधार पर चीन ने ये माना कि भारत ने पंचशील का उल्लंघन कर किया है, यानी उसने उस चीन के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप किया है, इसलिए इसी के बाद उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत के विरुद्ध एक तरफा युद्ध की घोषणा कर दी और इसमें भारत को काफ़ी नुकसान हुआ था। दोस्तों, यद्यप पंचशील समझौता जो है वो भारत चीन ने आपसी संबंधों को ठीक करने के लिए किया था, लेकिन चीन ने इन सिद्धांतों का गलत फायदा उठाया था और पंचशील का उसने अपने हितों के रूप में एक तरफा उपयोग किया था। राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि पंचशील के सिद्धांतों की वैलिडिटी केवल आठ साल की थी। पंचशील के सिद्धांतों की वैलिडिटी आठ साल थी। ऐसा इसलिए माना जाता है कि ये समझौता उन्नीस सौ चौवन में हुआ था और ठीक आठ साल बाद उन्नीस सौ बासठ ने उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत पर आक्रमण करके पंचशील की आत्मा को ख़त्म कर दिया था और कुल मिलाकर पंचशील की आत्मा मर गई थी जब चीन ने भारत पर आक्रमण किया। लेकिन इसके बावजूद दोस्तों, भारत का विश्वास नहीं डगमगाया और भारत आज भी आपसी संबंधों में इन सिद्धांतों को स्वीकार करता है।